Hi everyone, my name is shivansh bhasin, welcome back to this channel. So guys, आज के मार्केट ने बहुत अच्छा परफॉर्म करा। जो लेवल्स हम लोगों ने कल डिस्कस करे थे एनालिसिस के थ्रू, मल्टीपल हम लोगों ने कंफर्मेशंस ली थी एंड उसके थ्रू एग्जैक्टली उसी लेवल से बाउंस बैक करा और हम लोगों को एक बाइंग लास्ट आवर के अंदर देखने को मिली है। वो लेवल्स कौन से थे मैं एक बार आपको दोबारा दिखाऊंगा। आपके सेशन में क्या करना है, I hope आप लोगों ने अपनी खुद की भी एनालिसिस करी होगी, अगर बाय चांस आप लोगों ने ट्रेड्स को लिया होगा या नहीं भी लिया होगा। ये जो चैनल है ये आपको प्रैक्टिस डेफिनेटली करवाएगा। मैं एक बार दोबारा रिपीट कर देता हूँ जो मैंने कल बोला था कि अगर अभी थर्टी डेज तक मेरा ये वाले स्टॉक्स वाली एनालिसिस वाली या ARK ANALYSIS वाली वीडियोस देखोगे और समझ के खुद भी जाके एक बार एनालिसिस करोगे तो डेफिनेटली गाइस आप लोग खुद मार्केट में ट्रेड लेने के लिए कैपेबल हो जाओगे। फिर आपको ये वीडियोस भी देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही कोई कोर्स भी बाय करने की ज़रूरत पड़ेगी, ना किसी की रिकमेंडेशन लेनी पड़ेगी। सो, एक डिस्क्लेमर मैंने स्टार्टिंग में दे रखा था, एक बार आप बैक जाके दोबारा उसे पढ़ सकते हैं। ये एक सिर्फ लर्निंग चैनल है, कोई भी मेरे बिहाफ में ट्रेड मत लीजिएगा। सो, चलते हैं एक बार स्क्रीन की तरफ और देखते हैं कि कल के स्टॉक्स ने क्या परफॉर्म करा था, सॉरी आज के स्टॉक्स ने क्या परफॉर्म करा था, मार्केट आज कैसी रही थी। मैंने कुछ मार्केट के अंदर Nifty BankNifty में ट्रेड्स लिए थे, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ एंड कल की मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर सकती है, पूरी एनालिसिस उसकी भी करते हैं। चलते हैं स्क्रीन के अंदर। तो गाइस हम लोग अपनी स्क्रीन पे आ चुके हैं। सबसे पहले एक बार Nifty को स्टडी कर लेते हैं। सो, कल का एक बार एक मिनट का मैं डिस्कशन कर लेता हूँ। हम लोगों ने कल क्या बात करी थी कि 19,600, 19,570 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है और अगर मार्केट आज एग्जैक्टली अपने लेवल पे ओपन होती है या थोड़ा सा ऊपर नीचे भी ओपन होती है, हम लोग फेवरेबल तभी आएंगे जब मार्केट 19,600 तक जाएगी, यानी कि जब मार्केट शुरुआत में गिरेगी, क्योंकि जैसी मार्केट शुरुआत में गिरेगी वहां पर एक पैनिक सेलिंग होगी और 19,600 का लेवल टेस्ट होगा। जैसे ही वो लेवल टेस्ट होगा वहां पर बायर्स एक्टिव हो सकते हैं because multiple confirmation था। मैं यहाँ पर आपको तीन कंफर्मेशन तो अभी दिखा देता हूँ जो हम लोगों ने कल डिस्कस करे थे। First confirmation that is the trend line, जो कि एक सपोर्ट की ट्रेंड लाइन थी, मल्टीपल रीटेस्ट हुए हैं और हर रीटेस्ट पे एक नया हाई क्रिएट डेफिनेटली हुआ है। सो, आज के ट्रेडिंग सेशन पे भी ये लेवल पे इसने रीटेस्ट करा, टेस्ट करा एंड आफ्टर that एक डोजी कैंडल हम लोगों को देखने को मिली। That means कि अपने लो से वो रिकवर करा है। एक बार चलते हैं on hourly time frame for the second confirmation. Second confirmation पे आप चेक कर सकते हैं कि एक ना बुलिश पेनेंट पैटर्न बना था और इस बुलिश पेनेंट पैटर्न का इस लेवल से ब्रेकआउट दिया था, बट इस लेवल के ब्रेकआउट पे हम लोगों ने एंट्री नहीं लेनी चाहिए थी। क्यों, मैं आपको रीजन बताता हूँ। आप चेक कर सकते हैं कि ये जो पर्टिकुलर लेवल था ये उस टाइम पे ऑल टाइम हाई था, येस और नो। ये अगर हम इन सारी कैंडल्स को भूल जाते हैं, इस लेवल पे वो ऑल टाइम हाई था। आप चेक कर सकते हो कि इस लेवल से इसने एक रेजिस्टेंस फेस करा, नीचे गया और जैसे ही इस लेवल का, इस जोन का ब्रेकआउट दिया, एक नया ऑल टाइम हाई क्रिएट हुआ। ठीक है, आफ्टर that इसी लेवल पे जो पहले रेजिस्टेंस था वो सपोर्ट बना, आफ्टर अ ब्रेकडाउन वो मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस बना। ठीक है, अब जैसे ही पेनेंट पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ, इस कैंडल ने, आप चेक कर सकते हो, इस कैंडल ने जैसे ही ब्रेकआउट दिया दोबारा एक नया ऑल टाइम हाई दोबारा क्रिएट हुआ है, ठीक है। सो ये लेवल एक इंपॉर्टेंट जोन है, जिस जोन पे अगर आता है तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली बन सकती है। आज के मार्केट को उसने रिस्पेक्ट करा, उसी को टेस्ट करा और टेस्ट करते ही मार्केट ने एक दोबारा बाउंस बैक करा और मोर देन 130 पॉइंट्स रिकवर करा अपने लेवल से, जो लेवल हम लोगों ने कल डिस्कस करा था। इसके अलावा एक थर्ड कंफर्मेशन भी मैं और दे देता हूं आप लोगों को, जिससे आपको लगे कि लेवल स्ट्रॉन्ग है। That is the Fibonacci level. Fibonacci retracement हम लोगों ने बनाया तो एग्जैक्टली 61.8% लेवल पे ही जाके इसने होल्ड करा, जो कि एक गोल्डन रिट्रेसमेंट रेशियो होता है। सो आप चेक कर सकते हो एक ट्रेंड लाइन जो कि बहुत टाइम से चलती हुई आ रही है, उसका सपोर्ट, एक जोन का सपोर्ट और एक फिबोनाची का सपोर्ट एक ही लेवल पे आ रहा है, मल्टीपल कंफर्मेशंस। और यहाँ पर मैंने आपको बोला था कि आप अपनी बाइंग साइड में या बुलिश साइड में अपनी एनालिसिस को कर सकते हो और अपने थ्रू एंट्री ले सकते हो, ठीक है। एग्जैक्टली वैसा हुआ। अब चलते हैं एक बार फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम और ना फाइव मिनट्स टाइम फ्रेम क्या हुआ, let me just remove this, let's not remove this. आप देख सकते हो एग्जैक्टली जैसे इसने इस कैंडल को टेस्ट करा, as you can see it here, यहाँ पर 11:25 के आसपास इसने टेस्ट करा है, 11:30 पे एक बुलिश कैंडल बनी एंड यहाँ पर हम लोगों की एंट्री स्टार्ट हो गई। अब मैं आपको दिखाता हूँ, हम लोगों ने इस पे एंट्री नहीं ली थी, BankNifty में ली थी, चलिए मैं वो आपको दिखा दूंगा, ठीक है। हमारी यहाँ पर एंट्री हुई, इसने एक बुलिश मूवमेंट दी। अब आप एक चीज को याद रखिएगा, यहाँ पर एक डबल बॉटम बना, डबल बॉटम बनने के बाद ऊपर गया, अगेन नीचे आया। यहाँ पर जितने लोगों ने भी इसके नीचे स्टॉप लॉसेस रखे होंगे उसको हंट करा। आफ्टर दैट एक बड़ी मूवमेंट आई, बड़ी मूवमेंट आने के बाद क्या हुआ, as you can see it here, ये एक डबल टॉप है, ठीक है, ये एक अच्छा रेजिस्टेंस है ये लेवल, यहाँ सपोर्ट लिया, ब्रेकडाउन के बाद एक बड़ी कैंडल बनी, जब ब्रेकडाउन हुआ रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस, तो जितने लोगों ने भी शॉर्ट करा होगा वो इसके ऊपर उन लोगों ने अपने स्टॉप लॉसेस रखे होंगे, इसके ऊपर गया, ट्रिगर करा, आफ्टर दैट एक अगेन फॉलिंग आई। अब अगेन फॉलिंग आई तो यहाँ पर मल्टीपल लोगों ने शॉर्ट पोजीशंस बनाई होगी। अब ध्यान से समझेगा, पहले यहाँ पर शॉर्ट्स को ट्रैप करा, जितने लोगों ने भी यहाँ पर लॉन्ग गए होंगे उन लॉन्ग को ट्रैप करा, जितने लोगों ने भी यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन बनाई होंगी उनके स्टॉप लॉसेस हंट करे। अगेन आफ्टर दैट जितने लोगों ने यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन बनाई होगी उसके स्टॉप लॉसेस हंट करे। फिर जितने लोगों ने इस सेलिंग पे अपनी शॉर्ट पोजीशन बनाई होगी उसके स्टॉप लॉसेस को हंट करा गया। पॉइंट समझ रहे हैं आप कि कितनी बार हंटिंग हुई है। सो, जैसे ही ये इस लेवल पे आया, यहाँ पर हम लोगों ने अपनी एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बनाई थी टू फोर्टी, टू फिफ्टीन के आसपास, मैं अभी आपको दिखा भी दूंगा। एंड फिर हम लोगों की एक अच्छी मोमेंटम आई है। Let me just remove this and exactly 19,635 से हम लोगों को एक कंफर्मेशन मिली एंड ऑलमोस्ट 70 पॉइंट्स की इसने एक अप मूव दी है।
अब करना क्या है, देखिए ये जोन तो बन चुका और हमारे टारगेट्स आ चुके हैं। अब एक दिन पहले को एक दिन के साथ कभी मत जोड़ना, ये बात हमेशा याद रखना। अगर ये सपोर्ट से बाउंस कर चुका है आज तो ज़रूरी नहीं है कि कल भी करेगा। हमारा आज की एनालिसिस थी कल जब हमने करी थी, और आज की एनालिसिस हमारे कल के लिए डिफरेंट भी हो सकती है, सिनेरियोज बदल सकते हैं, ठीक है। सो जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, मैं यूएस मार्केट को चेक कर रहा हूँ। यूएस मार्केट बियरिश है, टेन ईयर का बॉन्ड यील्ड, यूएस टेन ईयर का बॉन्ड यील्ड ऑलमोस्ट ढाई परसेंट बढ़ चुका है, ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, तो वो हमारे मार्केट के लिए कल एक बियरिश सेंटिमेंट हो सकता है। So I am not saying कि मार्केट अब यहाँ से दोबारा ऊपर जाएगी, बिकॉज अभी वो सिक्सटीन थाउजेंड, नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के पास है, ऐसा मैं नहीं कह रहा। अभी सेवेंटी पॉइंट्स दूर है, तो दैट मीन्स कि एक फॉल दोबारा आ सकता है। अब एक लास्ट चीज़, मैंने आप लोगों को अभी स्टार्टिंग में एक लेवल बताया था। देखिए जो भी मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ ना, या तो दोबारा वीडियो देखा करिए या तो उसे नोट करते रहा करिए। मैंने आपको स्टार्टिंग में एक चीज़ बोली थी, रेंज 19,600 से लेके 19,570 का। आज का लो क्या है? 19,600। क्या 19,570 छुआ है? There might be a chance कि कल छू सकता है। तो ये मत सोचना कि सर आपने बोला 19,600 एक सपोर्ट है, वो तो ब्रेक कर गया। ज़रूरी नहीं है कि ब्रेक करे, बट अगर करता है तो हम लोगों को उसके हिसाब से चलना चाहिए, ठीक है। हमारी प्लानिंग उसके हिसाब से होनी चाहिए। तो आपको मार्केट के हिसाब से चलना है, आप मार्केट को अपने हिसाब से नहीं चला सकते, ठीक है। सो अभी चल रहा है मार्केट पे 19,670। क्या करते हैं, लेट्स से कि मार्केट इसी लेवल पे खुलती है। अगर मार्केट दस रुपये ऊपर या दस रुपये नीचे Nifty खुलती है तो हम लोगों को एक बियरिश कैंडल का वेट करना है। अगर बियरिश कैंडल बनती है या तो मार्केट खुलते ही ऊपर जा रही है और कोई सेल बियरिश कैंडल दिखती है, अगर हमें लगता है कि मार्केट एक छोटा सा रिवर्सल ले सकती है, वहां पे हम लोग अपने इन लेवल्स को वॉच कर सकते हैं कि फर्स्ट लेवल 19,630 या 19,640 आ सकता है, फिर 19,600 आ सकता है, फिर 19,570 आ सकता है। अगर ऊपर खुलती है या इसी लेवल पे खुलती है, ये दो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ। बट अगर गैप डाउन ही खुलती है और नीचे जा रही होती है तो सबसे पहले उसे जाने दीजिएगा। ज़रूरी नहीं है कि वो 19,570 पे होल्ड करे, वो सौ रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये भी गिर सकती है। फॉलिंग नाइफ पे कभी भी ट्रेड मत लेना, ठीक है। मैंने यहाँ ट्रेड लिया, बिल्कुल नहीं लिया, मुझे क्या पता है यहाँ से ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, मेरे को पता चल गया मेरा ट्रिगर हो गया। बट जब इसने एक प्रीवियस स्विंग हाई को ब्रेक करा, एक नया हायर हाई क्रिएट करा, दैट्स व्हेन आई नो कि अब अगर ये रिट्रेसमेंट लेने आता है तो मैं बाय करूंगा, और आया और तब मैंने बाय करा। आप पेशेंसली वेट करो। मुझे लगता अगर ये यहाँ से इतना ऊपर भी चले जाता तो मेरे माइंड में तो वो होता है यार फियर ऑफ मिसिंग आउट कि यार मैं अपॉर्चुनिटी मिस ना करूं। बट ये चीज़ आपको कंट्रोल करनी है, यही सारी चीज़ें मैं आपको सिखा रहा हूँ। आपका ट्रेड चले जाए जाने दो, बहुत आएंगे, चार हज़ार शेयर, साढ़े चार हज़ार शेयर लिस्टेड है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिल जाएगा। बट जल्दीबाजी में करोगे और रिग्रेट करके ट्रेड्स लोगे तो कभी भी सक्सेसफुल नहीं होगे।
ठीक है। अभी इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए मुझे एक चीज़ तो समझ में आ गई है, अगर 19,710 का लेवल अगर ऊपर की तरफ तोड़ता है और क्लोजिंग मिलती है 5 मिनट के टाइम फ्रेम, तो हम लोग अपना एक buy setup buy on dips पे ज़रूर बना के चलेंगे। अगर बाय ऑन डिप्स आती है उसके बाद एक कैंडल 5 मिनट की क्लोज होने के बाद, तो हम लोग बाय ऑन डिप्स के बाद एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। बट अगर साइडवेज खुलती है या हल्का सा ऊपर खुल के फिर नीचे जाने वाली होती है, तो हम लोग पहले पेशेंसली वेट करेंगे, क्या यहाँ पर आके एक ऊपर की तरफ मोमेंटम दे रही है या यहाँ पर आके एक ऊपर की तरफ मोमेंटम दे रही है, या फॉलिंग करती जा रही है, गिरती जा रही है और यहाँ से आके ऊपर की तरफ मोमेंटम दे रही है। ये चीज़ देखनी है और तभी हमें ट्रेड लेना है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है आप पैसा गंवाने वाले हो इस चीज़ में, मैं पहले ही बता देता हूँ। आप चलिए यहाँ से स्टॉक इंडेक्स नीचे आया, आपने देखा ये तो यार इस रेंज में आ गया और अब ये ऊपर जा रहा है, मैं तुरंत बाय कर लेता हूँ। ये हल्का सा यहाँ तक ऊपर गया, अगेन नीचे गिर गया, आपका stop loss हिट हो गया। आपने बोला यार अब तो ये लेवल आ गया है, अब यहाँ से हल्का सा शेयर ऊपर गया यार, थोड़ा सा पॉज लेने के बाद आपको लगा यार अब तो ये पॉज ले रहा है, यही सपोर्ट है, मैं दोबारा एक कॉल उठा लेता हूँ। हल्का सा ऊपर गया और फिर नीचे आ गया। तो आप वेट नहीं कर रहे हो, ये कंफर्मेशन नहीं है कि एक बियरिश के साथ एक बुलिश कैंडल बन गई और एक कंफर्मेशन आ गया। ये मेरे लिए कंफर्मेशन नहीं था, मेरे लिए कंफर्मेशन लेवल ये था। पॉइंट समझ रहे हो? तो अगर लेवल रीटेस्ट करती है तो ज़रूरी नहीं है कि वहां से बाउंस करे, और अगर करे तो एक प्रॉपर कंफर्मेशन के साथ ही एंट्री लेना, वरना मत लेना। ठीक है, capital preservation is very important for you. Okay, so let's see कि कल क्या होता है, और I will try my best कि कल मैं लाइव भी आऊँ मार्केट पे और आप लोगों को अपनी एनालिसिस दिखाते रहूँ कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। एक बार स्टडी कर लेते हैं banknifty को। आई होप आपको समझ में आ गया। तो that means the indication is sideways to bearish from my side, और लास्ट आवर के अंदर रिकवरी डेफिनेटली आ सकती है, देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि रिकवरी आ सकती है। Let's open a daily time frame first, and, uh, on a not daily time frame, let's open 1 hour time frame. On a 1 hour time frame, what we've discussed yesterday कि एक बुलिश पेनेंट पैटर्न बन रहा है जो कि एग्जैक्टली इस लेवल पे है। ठीक है, 88.6, 88.6 लेवल एक बुलिश सॉरी साइफर पैटर्न बन रहा है जो जैसे ही इस लेवल पे आएगा 44,400 के आसपास, और वहां पर एक रिक-, हम लोगों को कंफर्मेशन मिलता है, एक रिवर्सल देखने को मिलता है शॉर्टर टाइम फ्रेम पे, हम अपनी एक एंट्री ले सकते हैं। आफ्टर दैट यही लेवल हम लोगों ने डिस्कस करा था on a 4 hour time frame. I think we have discuss this level. Let me just show you. I think that was the 2 hour time frame. I think it's a 4 hour time frame. या it's a 4 hour time frame. आप चेक कर सकते हो, एक रिजेक्शन देखने को मिला, मल्टीपल बियरिश कैंडल्स इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दे पाती थी। आप देख रहे हो ऊपर जितनी भी बियरिश कैंडल्स क्लोज करती थी बट एग्जैक्टली नीचे आती थी। After a very good movement एक अच्छी बाइंग आई, प्रीवियस जितने भी स्विंग हाइस थे, रिजेक्शंस थे, अ, उन सबको इसने, अ, ब्रेक करा और एक ऊपर की तरफ किया। आफ्टर दैट अब रीटेस्ट करने आया तो यहाँ पर हमारे लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी बनती थी जो हम लोगों ने कल डिस्कस करा। Let's open a 5 minutes time frame.
So on a five minutes time frame हम लोगों ने क्या देखा, इस लेवल पे आया, रीटेस्ट कराया। अब आप देखिएगा, मैंने आपको कल भी ये चीज़ बताई थी, अभी Nifty पे भी एक चीज़ बताई। यहाँ पर मल्टीपल बार होल्ड करा, आप लोगों के हिसाब से ये बेस बन चुका है, शेयर ऊपर गया, शेयर ऊपर जाने के बाद क्या इसने अपने प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर क्लोजिंग दी? That means ये जो इसका प्रीवियस स्विंग हाई है, नहीं, नहीं दी। अगेन नीचे आया, यहाँ पर जितने लोगों ने भी बाइंग करी होंगी उनके स्टॉप लॉसेस को हंट करा एंड आफ्टर that एक बड़ी मूवमेंट आई, ठीक है, यस और नो। और यहाँ पर मैंने बाय कर लिया। अब मैं यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए वेट करा, बिल्कुल भी नहीं करा। मैं यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए बिल्कुल भी वेट नहीं करा because there was a pattern of breakout और ये एक रिवर्सल लेवल इसी लेवल से आता है, that's why didn't enter. अब ब्रेकआउट की कैंडल देखिए इलेवन फिफ्टी रुपीज की। अब ये मैंने चार ट्रेड्स लिए थे banknifty के अंदर। So let me show you on a one minute time frame, ठीक है। Forty four thousand five hundred का आप यहाँ चेक कर सकते हो, ये कॉल ऑप्शन है। एंड सबसे पहला ट्रेड हम लोगों ने जो लिया था वो एग्जैक्टली इस लेवल पे लिया था। जब इस जोन का, ये पर्टिकुलर जोन देख रहे हो, ये जो रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस का जैसी ब्रेकआउट दिया इलेवन फिफ्टी थ्री पे हम लोगों ने एंट्री ले ली और इलेवन फिफ्टी पे ही इसने अपना एक मूवमेंट दी थी। तो हम लोगों ने इन लेवल्स के आसपास ही अपनी एक पोजीशन बनाई थी। इसका टारगेट हिट कर गया था। आफ्टर अ टारगेट हिट, जैसे ही हिट कर गया था हम लोगों ने एग्जिट कर ली पोजीशन, यहीं पर ही हमने अपनी पोजीशन एग्जिट कर ली। आफ्टर that हम लोगों ने क्या देखा, हमने देखा कि ये एक लेवल है जो कि रेजिस्टेंस था, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस था और इसका लेवल का ब्रेकआउट दिया। जैसे ही ब्रेकआउट देने के बाद इसी लेवल को रीटेस्ट करा और फिर एक हाइकन आइशी, मैंने यहाँ पर हाइकन आइशी यूज करा हुआ है, ना कि, अ, सिंपल कैंडल यूज करी हुई है। हाइकन आइशी कैंडल मैंने कॉल ऑप्शन पे यूज करी हुई है। जैसे ही इसके ऊपर दोबारा गया, I have entered again और let me use a Fibonacci retracement for you as well. Fibonacci मैं ड्रॉ करना चाहूंगा। As you can see it here, exactly sixty one percent पर रिजेक्शन मिला एंड ऊपर की तरफ गया, ठीक है। आफ्टर that ये मेरे लिए एक जोन हुआ करता था, ठीक है, मेरे लिए ये एक जोन था। जैसे ही जोन के ऊपर दोबारा गया, I have entered again, but वहां पर मेरा stop loss हिट हो गया। कोई बात नहीं, जैसे ही मेरा stop loss हिट हो गया, अ, मैंने वहां से अपनी पोजीशन हटा ली। अब आप याद रखिए, देखिए मैंने आपको बताया ना ये लेवल कितना स्ट्रांग है, क्योंकि यहाँ पर सिक्सटी वन परसेंट का भी लेवल था और यहीं पर ही इसने रीटेस्ट करा और एक बड़ी मूवमेंट दी थी, जो कि पहले एक रेजिस्टेंस हुआ करता था वो सपोर्ट बना। अब आप देखिएगा, जैसे ही इसने दोबारा इस लेवल को टेस्ट करा, मैंने अपनी बाइंग एंट्री इस लेवल पे बनाई, ना कि इस लेवल पे, कि मुझे कंफर्मेशन मिल जाए। और कंफर्मेशन कैसे मिली कि एक फॉल आया, ऊपर गया, पुल बैक दिया, अगेन एक फॉल आया, प्रीवियस लो को ब्रेक करा और अब जैसे ही ऊपर इसने प्रीवियस हाई को ब्रेक करा अपने स्विंग हाई को, मैंने एक बाइंग एंट्री बनाई और मेरा टारगेट अचीव हो गया, ठीक है। लास्ट मैंने एक और यहाँ पर ट्रेड लिया था, as you can see it here, क्योंकि ये वाला ट्रेड मैंने इसलिए लिया था, आप यहाँ चेक कर सकते हो, यहाँ पर पहले एक रिजेक्शन मिला, यहाँ पर इसने पॉज लिया, आफ्टर अ फॉल एक बड़ी ड्रॉ डाउन आया और इस लेवल मैंने एक और ट्रेड लिया। सो टोटल पांच ट्रेड में से मेरा एक stop loss हिट हुआ और मुझे एक अच्छी, अ, चार अच्छे बाइंग ट्रेड्स मिली। कैसे मिली?
आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूं इसी एनालिसिस के थ्रू, इसी एनालिसिस मैंने एग्जैक्टली इस लेवल पे एंट्री ली कि नहीं ली। चलिए कोई बात नहीं, एक बार मैं आपको दिखा देता हूं banknifty, Nifty का 19,600 का 5 अक्टूबर का कॉल ऑप्शन, यस ये वाला ऑप्शन। अब हम लोगों ने Nifty में कहाँ एंट्री ली थी, let me just show you. हम लोगों ने लिए था अराउंड 215 के आसपास, ठीक है, 215, वेयर इज 215, या एग्जैक्टली एट दिस बॉटम हम लोगों ने यहाँ पर एक एंट्री ली थी। और मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पर ना स्क्रीनशॉट डाल दूंगा मेरे बाइंग लेवल्स और मेरे सेलिंग लेवल्स, और मैं आपको वहां दिखा दूंगा। 180 के आसपास, 183 के आसपास ली थी, 203 रुपये पे मैंने ये निकाल दिया था, मैंने ये होल्ड नहीं करा था यहाँ तक, क्योंकि मुझे banknifty में ज़्यादा कंफर्मेशंस मिल रहे थे। सो यहाँ तक मैंने लिया, मैंने यहीं पर ही कहीं निकाल दिया एंड आफ्टर that एक बड़ी मूवमेंट आ गई थी। बट आप मेरा पॉइंट समझ गए हैं, ठीक है। सो मैं एक बार दोबारा banknifty आपको दिखा देता हूँ और मैं उसमें बता देता हूँ कि कल के एनालिसिस क्या रह सकती है। अब हम लोगों को पता चल गया यहाँ पर, बट क्या यहाँ पर एक बार रीटेस्ट आया, क्योंकि यहाँ पर एक सिंपल तुरंत बाइंग आ गई, यहाँ पर किसी को बाइंग करने का मौका अभी भी ढंग से नहीं मिला है। और आप देख सकते हो एक जो बुलिश बड़ी कैंडल बनी है ना, यहाँ पर एक गैप क्रिएट हो गया है। अभी तो वन फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम है, अगर आप 30 सेकेंड्स का अगर आप भी यूज कर सकते हो ना, अगर आपके पास प्रीमियम होगा तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक गैप आपको देखने को मिलेगा। वो गैप फिल करने के लिए भी डेफिनेटली आ सकती है, ठीक है। सो मेरे हिसाब से मैं banknifty में बुलिश हूँ, मैं डेफिनेटली banknifty के अंदर बुलिश हूँ, बट मेरे को देखना है कि Nifty के अंदर मुझे कल अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिल सकती है as compare to banknifty, because Nifty ने बहुत ज़्यादा कंफर्मेशंस वहाँ पर दिए, मल्टीपल रीटेस्ट दिए, मल्टीपल कंफर्मेशंस देने के बाद वो ऊपर गया है। तो वो लेवल्स को अगर टेस्ट करने आता है कल के दिन तो वहाँ पर हमें बाइंग अच्छी मिल सकती है, बट इसने एक बार भी रीटेस्ट नहीं करा है, तो there might be a chance कि नीचे भी जा सकता है। तो ये चीज़ हमें ज़रूर चेक करनी है, जो कि हम कल चेक करेंगे। I hope आपको ये एनालिसिस परफेक्ट लगी होगी। अब बात कर लेते हैं जल्दी जल्दी स्टॉक्स की, क्योंकि वीडियो लंबी होती रहती है तो आप लोगों को भी अच्छा नहीं लगता होगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं INDHOTEL की। सो INDHOTEL के अंदर मेरी एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है, as you can see it here. तो जून, अ, 2023 से ये पहले इसका एक लेवल था। अब सिर्फ हम क्लोजिंग की बात कर रहे हैं, ये जितनी भी कैंडल्स ऊपर जा रही हैं हमें उसको इग्नोर कर देना है, ठीक है। हमने यहाँ पर क्या देखा, एक यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस करा, इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दे पाई। अगेन इसने ट्राई करा next month, but again closing नहीं दे पाई, and after that again next month. ये लगातार एक एक महीने के पीरियड का है, 3 महीने तक लगातार इसको टेस्ट करा बट क्लोजिंग नहीं दे पाई। अब इसने लास्ट थर्ड मंथ के अगस्त थर्टीएथ को इसने एक ब्रेकआउट दिया एंड आफ्टर that एक ऊपर गया और हल्के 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 आते आते इसने अब रीटेस्ट करा है इसी लेवल को। So there might be a chance कि एक मूवमेंट आ सकती है। अब एक छोटी सी चीज़ on a daily time frame, अ, इसका आरएसआई अगर आप चेक करोगे तो वो 48 है। तो मैं चाहता था कि आरएसआई अगर इस लेवल पे 52 होता तो मेरे लिए कंफर्मेशन और अच्छी हो जाती, ठीक है। बट कोई बात नहीं, 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम पे एक बार स्टडी कर लेते हैं।
Okay, so on a 15 minutes time frame as you can see it here, यहाँ पर एक ये पर्टिकुलर एक लेवल था जो कि एक एज अ सपोर्ट था, आफ्टर अ ब्रेकडाउन रेजिस्टेंस बना, तो ये लेवल एक इंपॉर्टेंट है। एंड आफ्टर दैट एक bullish head and reversal head and shoulder pattern भी बन रहा है as you can see it here. So अगर इसके ऊपर 4010 के ऊपर अगर 5 मिनट्स के अंदर या 10 मिनट्स के अंदर एक क्लोजिंग आती है कैंडल की, तो there might be a chance कि एक मोमेंटम आ सकती है और 6-7 रुपए की ऊपर के लेवल्स ये जा सकती है। Why? Because there is a gap at this level, ये गैप है, इस गैप को फिल करने भी आ सकती है। So it's a bullish head and shoulder pattern. So इसके ऊपर अगर जाता है तो there might be a chance कि एक बुलिश मोमेंटम ये कैप्चर कर सकता है, but we need a very good closing above this level then also. So you have to do your own analysis for this. अब बात करते हैं एक बार APOLLOHOSP की। Let me use a weekly time frame for that. ठीक है, so on a weekly time frame आप चेक कर सकते हो एक बुलिश पेनेंट पैटर्न का ऑलरेडी ये ब्रेकआउट दे चुका है। Let me remove this. इसके अलावा एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न का इसने अभी ब्रेकआउट दिया और ये head and shoulder pattern almost दो डेढ़ साल से ऊपर हो चुका है, इस लेवल के ऊपर ये गया नहीं था। That level is 4870 rupees का लेवल, बट इसके ऊपर गया, मल्टीपल टाइम्स इसने वेट कराया, अब जाके रीटेस्ट कराया and on a retest as you can see it here it create a doji rejection and after that a very good breakout. So there might be a chance कि ये अपने प्रीवियस स्विंग हाई तक तो डेफिनेटली जा सकता है। That means the current level is 5100 और इसका जो प्रीवियस स्विंग हाई है that is 5350, almost 250 points की मूवमेंट अभी भी दे सकता है, there might be a chance. ठीक है, so let's open a hourly time frame. On an hourly time frame what we can see it here that there are multiple rejections, मतलब यहाँ पर ना मल्टीपल रेजिस्टेंस हम लोगों को फेस करने को मिल रहे हैं। सो, एक थोड़ा सा हर्डल है इस पर्टिकुलर स्टॉक को ऊपर जाने में, मतलब ये हल्का सा ऊपर जाएगा फिर एक सेलिंग आ जाएगी, फिर नीचे बाइंग आ जाएगी, फिर एक सेलिंग आ जाएगी, तो इसको आप एज एन intraday पर्पस के लिए नहीं ले सकते। ठीक है, ये चीज़ देखिए आपको समझना पड़ेगा। अगर मल्टीपल लेवल्स पर रेजिस्टेंस है तो you can't take, आप अफोर्ड नहीं करना चाहोगे, आप पेशेंस लूज कर दोगे अगर आप एक एज अ मार्केट के अंदर अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते। So for that you can take a swing trade अपनी एनालिसिस करने के बाद। ठीक है, so if this particular stock goes down below और अगर वो इन लेवल्स के आसपास आता है, I think देखिए जैसे ये एक सपोर्ट है, ये एक सपोर्ट बन सकता है, इसके आसपास आता है या 20 डे एक्सपोनेंशियल moving average के आसपास आता है और बाउंस कर रहा होता है वहां पर 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे, तो आप अपनी कुछ क्वांटिटीज ऐड कर सकते हो। ठीक है, तो इस तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी है और पेशेंसली वेट करना है for this particular recent high. तो it's gonna be called a swing trade, not an intraday trade. ठीक है, our last stock is GRASIM. तो GRASIM ने भी सेम चीज करी है, Let me open a weekly time frame for you all. On a weekly time frame आप चेक कर सकते हो एक बहुत बढ़िया हेड एंड शोल्डर पैटर्न इसने बनाया। सेम एग्जैक्टली आप चेक कर सकते हो कि इसने नवंबर 2021 ऑलमोस्ट इस बात को दो साल हो गए हैं, दो साल से इसने अपने 1850 के ऊपर क्लोजिंग नहीं दी थी on a weekly time frame. दो साल के बाद इसने एक बहुत अच्छी कैंडल के साथ वीकली क्लोजिंग दी है। आफ्टर दैट एक previous to previous week it created an inside candle and after an inside candle exactly उसी लो से इसने यहाँ पर अपना एक अपनी एक क्लोजिंग से अपना एक ओपन करा है इस टुडे वीक पे और अब ये ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट कर रहा है। सो आई पर्सनली थिंक कि एक अच्छा स्टॉक है और एक अच्छी मोमेंटम दे सकता है। सो, अगर आप ये लेना चाहते हो तो चलिए इसके लिए आपके लिए stop loss क्या होना चाहिए। तो stop loss होना चाहिए जो ये पर्टिकुलर कैंडल जिस हफ्ते से स्टार्ट हुई है, दैट मीन जो आज स्टार्ट हुई है, इसी पर्टिकुलर कैंडल का लो से थोड़ा सा नीचे ये आपका होना चाहिए, बिकॉज अगर ये ब्रेक हुआ तो that means the direction should be this और ये यहाँ से नीचे इसको रीटेस्ट करने आ सकता है, ठीक है। And we can patiently wait for the new targets और the new all time high in this particular stock. एक बार मैं आपको ऑन अर्ली टाइम फ्रेम पे भी दिखा देता हूँ। ऑन अर्ली टाइम फ्रेम पे as you can see it here, let me use a Fibonacci retracement for you all. Fibonacci पे एग्जैक्टली 61% लेवल को इसने टेस्ट करा है एंड आफ्टर टेस्टिंग यहाँ से एक बुलिश मोमेंटम आई है। 20 डे एक्सपोनेंशियल moving average के ऊपर जाके क्लोज करा, गैप ऑलरेडी फिल था बट तब भी उसके ऊपर जाके क्लोज करा, which is a very good sign. I think ये particular stock buy on dips पे आप लोगों को as a two to three days stocks रख सकते हो और आपको अच्छा रिजल्ट दे सकता है। बट एनालिसिस जरूर करना और ज़बरदस्ती एंट्री नहीं करनी है, चेक करके ही एंट्री लेनी होती है। सो आई होप आप लोगों को इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिला होगा एंड अगर मिला है तो please do let me know on the comment section and please like this video. Have a very good day guys, bye bye.